बल्कि ये सैडिस्टिक गवर्नमेंट है, इनको शायद इन्हीं को मज़ा आता है लोगों की पीड़ा पर। वो जो नीरो की कहानी हम लोग सुनते थे कि भाई आग लगी हुई है और वो बंसरी बजा रहे थे, तो आज यही इनका है। ये मोर को दाना खिलाते हैं, उसी में उनको मज़ा आता है उस समय। तो ये सरकारें एक तरीके से लोगों को पीड़ा पहुंचाने वाले, ये तो एक तरीके से ऐसे कैटेगरी है सैडिस्ट प्लेजर्स, रिप्रेशन। लोगों की मांग तो पूरा करते ही नहीं है, लेकिन लोगों के दुख तकलीफ पर जश्न मनाने वाले ये लोग हैं और ऐसी सरकारें चल रही है।
नमस्कार, मैं आशुतोष कुमार और आप देख रहे हैं एक्सिस 24। कोरोना काल चल रहा है, किसानों को लेकर एक नई समस्या उभर आई है और जिस प्रकार से देश में नए नए आपको बेरोजगार के जो व्यवस्था है, जिस तरह ऐसे मुद्दे आ गए हैं, उसके बीच में बिहार में अब चुनाव होने जा रहा है। हमारे साथ इस वक्त CPI ML के राष्ट्रीय महासचिव दीपांकर जी हैं। दीपांकर जी, बहुत बहुत स्वागत है हमारा चैनल एक्सिस 24 में। कितने आप बिहार चुनाव के लिए रेडी हैं और क्या आप चाहते थे कि बिहार में चुनाव इस घड़ी हो?
हाँ, नहीं, इस घड़ी हो ये तो बिल्कुल नहीं चाहते थे। हम लोगों ने चुनाव आयोग से कहा था क्योंकि चुनाव में सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है पब्लिक पार्टिसिपेशन, क्योंकि हमें नहीं लगता है कि इस समय जो माहौल है बिहार में, एक चुनाव के कैंपेन को ले लीजिए, चुनाव में लोगों की भागीदारी लीजिए, तो भागीदारी प्रभावित नहीं होनी चाहिए। और इसीलिए हम लोगों ने चुनाव आयोग से कहा कि चुनाव को उसी हिसाब से आप शेड्यूल तय करें और बूथ को भी कम से कम बड़ा बूथ जो है उसके बजाय ढाई सौ लोगों का बूथ हो, क्योंकि आप देख सकते हैं कि पार्लियामेंट बैठने में लोगों को कितना सब वो सतर्कता बरत रहे हैं। बिहार में असेंबली का एक दिन का सेशन हुआ, वो नॉर्मल जो उनकी बिल्डिंग है वहाँ से हट करके किसी दूसरी जगह पर इन्होंने किया ताकि लोग फैल के बैठ सके। और हज़ार लोगों को आप धकेल देंगे एक पोलिंग बूथ में तो तब कोरोना तो बढ़ जाएगा। तो इसीलिए कोरोना अपने आप में कोई चुनाव चुनाव एक कोरोना के लिए सुपर स्प्रेडर इवेंट ना बन जाए, ये तो पूरे बिहार की चिंता है और हम लोगों ने चुनाव आयोग से कहा था। लेकिन अगर पॉलिटिकली अगर आप कहेंगे कि कितना रेडी है, तो पॉलिटिकली हम समझते हैं कि पूरा बिहार रेडी है, क्योंकि इस बार का चुनाव दोनों कारण से रेडी है। नीतीश जी के पंद्रह साल पूरे हो रहे हैं और जैसे लालू जी के पंद्रह साल भी जब पूरे हो रहे थे, हमको याद है लोग उबे हुए थे, लोग एकदम बदलाव चाह रहे थे। आज भी बिहार में वही स्थिति, ज़मीनी स्थिति में है कि बहुत हो गया है, बहुत हो गया है। सुशासन का नारा देकर के आए और अब पूरा एकदम अपराध का अड्डा शुरू हो गया है। विकास की बात करते करते बकवास अभी इस समय पूरे। शिक्षा, सबसे ज़्यादा शिक्षा को चौपट करने का काम, लोगों की उम्मीद जगी थी कि शिक्षा, रोज़गार इस मोर्चे पर नीतीश बाबू कुछ करेंगे, और अभी बिहार में आप देख लीजिए कि सबसे ज़्यादा छात्र परेशान है, शिक्षा एकदम बदहाल स्थिति में है। तो इसलिए बिहार मेरे ख्याल से तो बिहार के लिए ये चुनाव सरकार से मुक्ति पाने का, छुटकारा पाने का, सरकार को बदलने का एक माध्यम है। और दूसरा है कि जो कोरोना काल में भी लॉकडाउन के चलते या कोविड के अपने स्वास्थ्य संकट के मोर्चे पर भी सबसे ज़्यादा जो देश में पीड़ित प्रदेश हैं, मुझे लगता है कि बिहार है एक नंबर पर। संख्या हो सकता है आपको दिख रही है कि कम है अभी भी आंकड़ों में,
मंगल पांडे कहते हैं नब्बे प्रतिशत रिकवरी रेट है।
तो जो भी रिकवरी रेट कह दे, सबसे बड़ा सवाल है कि अगर हम माइग्रेंट वर्कर की जैसी बात करेंगे, प्रवासी मजदूर, और जिस पे सरकार बात ही नहीं करना चाहती है, कि हमारे पास कोई आंकड़े नहीं है, तो सबसे ज़्यादा माइग्रेंट वर्कर पूरे हिंदुस्तान ने, पूरी दुनिया ने देखा, वो लौट के आ रहे थे बिहार। वो पंजाब से, वो आपके सूरत से, मुंबई से, दक्षिण से पैदल चल के लोग जो आ रहे थे, ट्रकों में बैठ करके, वो सब बिहार आ रहे थे ज़्यादा, बिहार, यूपी, कुछ झारखंड। तो वो माइग्रेंट वर्कर का सवाल बिहार में इस समय आप देखेंगे कि जो किसान, अभी जो पूरे देश में किसानों का मुद्दा फिर से आया, क्योंकि किसान जिस मुद्दे पर सबसे ज़्यादा लड़ रहे थे, वो कह रहे थे कि भाई हमें स्वामीनाथन आयोग की सिफारिश के मुताबिक जो फसल में उत्पादन में हमारी लागत है उससे डेढ़ गुना,
वो सटीक बात है, जन, जनता जग ज़ाहिर है कितना ढाई गुना चाहिए, वो सब चीज़ें बातचीत है।
डेढ़ गुना।
लेकिन हाँ,
लेकिन लेकिन आपने जो ऑर्डिनेंस जारी किया तो पूरे खेती को ही चौपट करने वाला ऑर्डिनेंस है, कॉरपोरेट खेती होगी।
लेकिन मैं कहता, हमारे हमारा ये सवाल होता है कि ठीक है, आपने कहा पंद्रह साल लालू राज के बाद जनता उब गई, पंद्रह साल नीतीश सरकार के बाद जनता उब गई, शिक्षा व्यवस्था जो चौपट हो गई। अभी तक ये नहीं समझ में आ रहा है कि जो आपकी जो पार्टी है, जैसे लेफ्ट ने पहले तो अकेले चुनाव लड़ा, अब वो जैसी खबरें आ रही महागठबंधन का हिस्सा हो रही है, तो क्या कोई कॉमन मिनिमम प्रोग्राम की बातचीत चल रही है कि, कि ये काम हम करेंगे, बिहार में ये चीज़ लाएंगे? कि अगर बात की जाए तो आप कहते हैं कि एक सामाजिक जो बदलाव है उसकी ज़रूरत है कि दलितों के साथ उत्पीड़न ना हो, क्या वहीं तक सीमा सीमित रहेगी या उससे आगे विकास पर भी गाड़ी बढ़ेगी?
नहीं, निश्चित तौर पर हमें लगता है कि अभी कोई कॉमन मिनिमम प्रोग्राम इमर्ज नहीं किया मतलब पार्टियों के बीच में, लेकिन हम समझते हैं कि अगर हम बिहार के सिचुएशन को देखेंगे, जनता के भावना को देखेंगे, तो उसमें तो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम है। जनता के सामने जो मुद्दे हैं उन्हीं मुद्दों को अगर आप एक जगह ला दें तो वो आपका कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बन गया कि भाई ये जो हो रहा है जो वो बंद होना चाहिए और ये चीज़ें चालू होनी चाहिए। बिहार में ये रोज़गार चाहिए, ये शिक्षा चाहिए, बिहार के अंदर ये जो आप देखिए लगातार स्कीम वर्कर्स, आपके teachers, equal pay for equal work, तो अब कुछ नहीं है। हमें लगता है कि उनके जो बेसिक डिमांड्स है, उन बेसिक डिमांड्स को कोई भी सरकार उसको अगर बना दे तो वो हो गया कॉमन मिनिमम प्रोग्राम। अब पूरे देश में कभी हम लोगों ने सोचा था कि कॉन्स्टिट्यूशन अपने आप,
लेकिन आप लोगों की कोई प्रमुख मांगे होंगी कि बिहार में ये चीज़ करनी चाहिए कुछ है?
बिल्कुल हमार हमारी तो पुरानी मांगे हैं जिसको लेकर के हम रोज़ लड़ रहे हैं। आज भी वो सरकार भी कोई बनेगी, उस सरकार के सामने भी हमारी यही मांग होगी। वो हमारे बेसिक मांग है बिहार के अंदर रोज़गार का, शिक्षा का, बिहार में इस समय जो गरीबों के पास पक्के मकान का, आवास का, तो बहुत सारी मुद्दे हैं जो सबसे ज़्यादा अब इस समय बेदखली बिहार में हो रही है। आ, लोग कंगना रनावत को लेकर परेशान है, उनके घर में बुलडोज़र, बिहार में सबसे ज़्यादा बुलडोज़र चला है, गरीबों के घर को, झुग्गियों को तोड़ दिया गया।
उप मुख्यमंत्री कहते हैं, आपकी बात को मैं रोकना चाहता हूँ, उप मुख्यमंत्री कहते हैं कि बिहारी मजदूर को बाहर जाकर काम करने में मज़ा आता है, इस टिप्पणी को आप कैसे लेते हैं? लगातार जब भी उनके सोशल मीडिया पोस्ट आते हैं वो गर्व की बात मानते हैं कि बिहार की, बिहार के मजदूर बाहर जाके काम करते हैं, ये गर्व की बात है।
ये ये मजाक करते हैं, वो जो मज़ा आता है जो बोल रहे हैं, कई बार हम देखे हैं इन लोगों की टिप्पणियों को, ये दरअसल मजाक करते हैं ये पूरे बिहार के लोगों के साथ, बिहार के मजदूरों के साथ। मजदूर से जाकर के पूछे ना कि उनका तजुर्बा क्या है। इस लॉकडाउन पीरियड में जो वीडियो आ रहे थे, बिहार के मजदूर जो केरल में फंसे हुए थे, जो कर्नाटका में फंसे हुए थे, तमिलनाडु में फंसे हुए थे, वो पीड़ित मजदूरों का वीडियो अगर आप देखते, वो कह रहे थे भाई नीतीश कुमार जी इतना भी काम नहीं कर सकते कि आप हम हम लोगों को वापस ले जाओ, अपने घर पहुँचाओ। तो इसलिए हम करेंगे वो तो सब लोग जानते हैं कि मजाक कर रहे हैं और इन लोगों की आदत है। अब सरकार, मोदी सरकार भी और यहाँ नीतीश कुमार सरकार भी, जनता के दर्द और दुख तकलीफ से ना सिर्फ बेखबर है, बल्कि ये सैडिस्टिक गवर्नमेंट है। इनको शायद इन्हीं को मज़ा आता है लोगों की पीड़ा पर। वो जो नीरो की कहानी हम लोग सुनते थे कि भाई आग लगी हुई है और वो बंसरी बजा रहे थे, तो आज यही इनका है। ये मोर को दाना खिलाते हैं, उसी में उनको मज़ा आता है उस समय। तो ये सरकारें एक तरीके से लोगों को पीड़ा पहुंचाने वाले, ये तो एक तरीके से ऐसे कैटेगरी है सैडिस्ट प्लेजर्स, रिप्रेशन। लोगों की मांग तो पूरा करते ही नहीं है, लेकिन लोगों के दुख तकलीफ पर जश्न मनाने वाले ये लोग हैं और ऐसी सरकारें चल रही है। और इसीलिए बिहार का चुनाव ऐसी सरकारों से, ऐसे नेताओं से, ऐसे मंत्रियों से बिल्कुल छुटकारा पाने वाला चुनाव।
लेफ्ट को जैसा माना जाता है कि लंबी लड़ाई के लिए जानी जाती है, कि वो जल्दी अपने जो उनकी पॉलिसीज है, जो उनकी विचारधारा है, उसमें वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहती है। तो ऐसा क्या हुआ है कि महागठबंधन के बीच, बीच में अपने आप को सेटल महसूस कर रही है और अपने आप को उसमें गठजोड़ में जोड़ना चाहती है, ना कि आप बिहार में एक लंबी लड़ाई की तरफ जाना चाहती है?
नहीं नहीं, लंबी लड़ाई तो हम लड़ ही रहे हैं। सबसे ज़्यादा लंबी लड़ाई लड़ने वाली पार्टी हमारी पार्टी है और उसके लिए बहुत कीमत चुका करके भी इतने जनसंहार, इतनी शहादत, इतने जेल जेल के
लगातार सोशल मीडिया में चल रहा है, left is the only option, left ऐसा चल रहा था, सोशल मीडिया में चल रहा था।
बिल्कुल बिल्कुल। इसीलिए मुझे लगता है कि ये दोनों में, दोनों एक दूसरे के खिलाफ नहीं है।
हाँ।
जो हमारी लंबी लड़ाई है, जो हमारा उसूल है, जो विचारधारा है, वो निश्चित तौर पर उसके लिए हम लड़ रहे हैं, लड़ेंगे। लेकिन इसी के साथ साथ हर एक लड़ाई में आपके सामने कभी कोई एक मुद्दा आता है, कभी सामने एक कोई पड़ाव आता है। और इस समय हमारे सामने, पूरे देश के सामने बड़ा सवाल ये है कि बिहार को बचाओ और बिहार को गुजरात की तरह अभी जो उत्तर प्रदेश में योगी जी ने कर रखा है, वैसा एक सांप्रदायिकता का, एक पूरे दलित उत्पीड़न का, महिला उत्पीड़न का, छात्र नौजवानों के साथ मजाक करने का ऐसा लेबोरेटरी बनने मत दो। जो नीतीश जी के कंधे पर बंदूक रख करके भाजपा वाले जो चला रहे हैं, इससे बिहार को बचाना है। और इसी के लिए हम लोग चाहते हैं कि भाई एक अगर बड़ा कोई गठबंधन बनता तो लोगों में जो इस समय आप देख रहे हैं वो गठबंधन बन जाता है। सोशल मीडिया में आप देख लीजिए, ये जो पूरे कोई ये भी हैशटैग चलता है तो तुरंत वो ट्रेंड करने लगता है। कल वो राष्ट्र, कल जो राष्ट्रीय बेरोजगार दिवस था, नेशनल अनएम्प्लॉयमेंट डे, वो जो पूरे सोशल मीडिया में एक नंबर पर ट्रेंड कर रहा था मोदी के जन्मदिन पर, वो क्या था?
नहीं, सोशल मीडिया में
वो अपने आप में एक मोर्चा था।
वो उसमें हर तरह के छात्र थे, उसमें हर तरह के छात्र थे। हम तो वही कह रहे हैं कि भाई छात्रों की ये जो भावना है उसको लाओ, उसको ला करके पॉलिटिक्स में लाओ तो वो एक मोर्चा है। जो किसान के सवाल पर अभी जो हरियाणा पंजाब में लोग सड़क पर आ गए हैं, मंत्री को इस्तीफा देना पड़ रहा है, उस मुद्दे को ले आओ, वो मोर्चा बन जाएगा।
देखिए, मेरा आखिरी सवाल है कि जिस प्रकार से समझा जाता है कि लेफ्ट का जो अपना कैडर है वो बहुत बड़ा है, चाहे यूनियन में स्टूडेंट की बात की जाए, चाहे सोशल मीडिया पे भी जो लोग वैचारिक तौर पर जुड़ाव महसूस करते हैं, या फिर ग्राउंड पे ही बात की जाए अगर जो, तो कैडर बहुत बड़ा है। तो क्यों इस पर इतना बड़ा कॉम्प्रोमाइज़? मान लीजिए आप कम सीटों के साथ लड़ेंगे तो अपने कैडर को असंतोष की भावना हो जाती है, उनमें लीडरशिप की क्वालिटी को नहीं लगता कि कॉम्प्रोमाइज़ हो रही है,
नहीं नहीं, तो इसीलिए, इसीलिए तो हम लोगों ने कहा कि भाई नहीं नहीं, लंबी लड़ाई को कत्ते हम कंप्रोमाइज़ नहीं कर रहे हैं, लेकिन और इसके साथ भी हम कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे।
लंबी लड़ाई को कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं।
इसीलिए जो हमने कहा कि तालमेल में जो एक गतिरोध आया है, वो गतिरोध इसी वजह से आया है कि अगर हमें कोई ऐसी शर्त दी जाए कि 2015 के आधार पर तालमेल होगा, इतनी सीटों पर तालमेल हो जाएगा, जो निश्चित तौर पर बिहार के इंटरेस्ट में नहीं है, जन आंदोलन के इंटरेस्ट में नहीं है, संघर्ष का जो एक वजूद है, जो एक उसूल है, जो पहचान है, जो लोगों का स्वाभिमान है, दलित गरीबों का, संघर्षशील लोगों का, तो हम बिल्कुल उसके, उसकी कीमत पर हम समझौता कर ही नहीं सकते।
आप राष्ट्रीय दल को जातिवादी पार्टी मानते हैं कि नहीं मानते हैं, और क्या उसके साथ अपना बड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करने को कैसे तैयार है?
नहीं, हम करें देखिए, नहीं नहीं, हम करेंगे देखिए पार्टी हम
क्या पंद्रह साल के शासन के खिलाफ जब आप थे उस वक्त, तो उस वक्त आपने काफ़ी खिलाफ आंदोलन किए हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, आप आज भी हम करेंगे, कल भी कोई सरकार बनेगी तो हम कोई किसी सरकार में शामिल नहीं होने जा रहे हैं, हम बिल्कुल ही जनता के पक्ष में रह करके लड़ते रहेंगे। तो हमारा कहना यह है कि इस समय, इस समय जो शायद बिहार की स्थिति है, मेरे ख्याल हमसे अगर पूछिएगा तो राष्ट्रीय जनता दल के दौर में भी हमने बहुत झेला है, देखा है, और हमने जैसे कहा कि पंद्रह साल होते होते लोग एक तरह से ऊब गए थे, लेकिन शायद आज जो पूरे देश की और बिहार की स्थिति है, इससे बदतर स्थिति कभी नहीं आई थी।
नहीं, आइडियलिस्टिक पोजीशन की बात करें और योजनाओं की बात करें, जितने पढ़े लिखे लोग हैं, तो क्या तेजस्वी यादव जैसे नेताओं के साथ पार्टी में अगर हमारी सरकार बनती है तो काम चलाना आसान होगा?
नहीं तो हम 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 नहीं नहीं तो इस नहीं नहीं, हम ये कह रहे हैं कि कोई भी सरकार बने तो हम कोई सरकार में हिस्सा तो लेने नहीं जा रहे हैं, और हम तो उन्हीं छात्रों के पक्ष में रहेंगे। हम तो ये तो हम तो भरोसा दिलाते हैं लोगों को कि बिहार के छात्रों के लिए, नौजवानों के लिए, equal pay for equal work के लिए लड़ने वाले टीचरों के लिए, स्कीम वर्कर जो आशा, आंगनबाड़ी, मिड डे मील, उनकी आवाज़ हमेशा विधानसभा के अंदर और बाहर, कोई एक आवाज़ होगी तो माले के पास वो आवाज़ होगी। इसलिए हम किसी सरकार में जा कर के इन आंदोलनों के साथ कहीं से भी कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करने जा रहे।
ठीक है, धन्यवाद। तो ये थे कुछ सवाल और जो सवाल आपने सुन ही लिए। तो अब देखने वाली बात है कि आने वाले टाइम में कैसा बदलाव आता है और क्या सच में महागठबंधन का हिस्सा होते हैं, और होते हैं तो फिर कितनी सीटें मिलती है और जीतते हैं। तो लगातार उस पर हम नज़र बनाए रखेंगे। अगर आपको मेरी रिपोर्ट अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।